मुठी भर लोग, हर साल गर्मी की छुट्टियों में नितिन अपने दोस्तों के साथ किसी पहाड़ी इलाके में माउंटिनियरिंग के लिए जाता था। इस साल भी वे इसी मकसद से रिशेकेश पहुँचे। गाइद उन्हें एक फेमस माउंटिनियरिंग स्पॉट पर ले गया। नितिन और उसके दोस्तों ने सोचा नहीं था कि यहां इतनी भीर होगी। हर तरफ लोग ही लोग नजर आ रहे थे। एक दोस्त बोला, यार यहां तो शहर जैसी भीर है। यहां चड़ाई करने में क्या मज़ा? क्या कर सकते हैं? अब आही गए हैं तो अफसोस करने से क्या फाइदा? चलो इसी का मज़ा उठाते हैं। नितिन ने जवाब दिया। सभी दोस्त परवतारोहन करने लगे और कुछ समय में पहाडी की चोटी पर पहुँच गए। वहाँ पर पहले से ही लोगों का ताता लगा हुआ था। दोस्तों ने सोचा चलो अब इसी भीर में दो चार घंटे कैंपिंग करते हैं और फिर वापस चलते हैं। तभी नितिन ने सामने की एक चोटी की तरफ इशारा करते हुए कहा रुको रुको। जरा उस चोटी की तरफ भी तो देखो। वहाँ तो बस मुठी भर लोग ही देख रहे हैं। कितना मजा आ रहा होगा। क्यून हम वहाँ चले। वहाँ एक दोस्त बोला। अरे वहाँ जाना सबके बसकी बात नहीं है। उस पहाडी के बारे में मैंने सुना है, वहां का रास्ता बड़ा मुश्किल है और कुछ लकी लोग ही वहां तक पहुच पाते हैं। बगल में खड़े कुछ लोगों ने भी नितिन का मजा को राते हुए कहा। भाई अगर वहाँ जाना इतना ही आसान होता तो हम सब यहां जख नहीं मार रहे होते। लेकिन नितिन ने किसी की बात नहीं सुनी और अकेला ही चोटी की तरफ बढ़ चला और तीन घंटे बाद वो उस पहाडी के शिखर पर था। वहां पहुचने पर पहले से मौजूद लोगों ने उसका किया और उसे एंकरेज किया। नितिन भी वहां पहुच कर बहुत खुश था अब वो शान्ती से प्रकृती की खूपसूरती का आनंद ले सकता था। जाते जाते नितिन ने बाकी लोगों से पूछा एक बात बताईए। यहां पहुचना इतना मुश्किल तो नहीं था। म ऐसा क्यूं है कि वहां सैकरों लोगों की भी है और यहां बस मुठी भर लोग। वहां मौजूद एक वेटरन माउंटेनियर बोला क्योंकि ज्यादातर लोग बस उसी में खुश हो जाते हैं जो उन्हें आसानी से मिल जाता। वे सोचते ही नहीं कि उनके अंदर इससे कही ज्यादा पाने का पोटेंशल है और जो थोड़ा पाकर खुश नहीं भी होते वे कुछ अधिक पाने के ले रिस्क नहीं उठाना चाहते। वे दरते हैं कि कहीं ज्यादा के चक्कर में जो हाथ में है वो भी ना चला जाए। जबकि हकीकत ये है कि अगली चोटी या अगली मंजल पाने के लिए बस जरा से और एफट की जरुरत पड़ती है। पर साहस ना दिखा पाने के कारण अधिकतर लोग पूरी लाइफ बस भीर का हिस्सा ही बन कर रह जाते हैं। और साहस दिखाने वाली उन मुठी भर लोगों को लखी बता कर खुद को तसल्ली देते रहत हैं। फ्रेंज, अगर आप आज तक वो अगला साहसी कदम उठाने से खुद को रोके हुए हैं तो ऐसा मत करिए क्योंकि अगली चोटी या अगली मंजल पाने के लिए बस जरा से और एफट की जरुरत पड़ती है। खुद को उस एफट को करने से रोकिए मत। थोड़ा स साहस। थोड़ी सी हिम्मत आपको भीर से निकाल कर उन मुठी भर लोगों में शामिल कर सकती हैं जन्हें दुनिया लखी कहती है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद